नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
टेट पास पारा शिक्षकों ने शिक्षा मंत्री के आवास का किया घेराव। टेट सफल सहायक अध्यापक संघ के बैनर तले राज्य के टेट पास सहायक अध्यापकों ने शनिवार को न्याय मार्च निकालकर शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम के आवास का घेराव किया। इससे पूर्व शिक्षक पुराना विधानसभा के पास एकत्रित हुए और न्याय मार्च निकाला। पारा शिक्षक अपनी दो मांग, सहायक आचार्य में बारह हजार अठहत्तर टेट पास पारा शिक्षकों का एडजस्टमेंट या समायोजित करने और सहायक आचार्य बनने के बाद 10 साल की निर्धारित की गई बाध्यता को खत्म करने की मांग कर रहे थे। पुलिस ने शिक्षा मंत्री आवास से पहले पारा शिक्षकों को रोक दिया और एक प्रतिनिधिमंडल को वार्ता करने के लिए ले गए। पारा शिक्षकों के पाँच सदस्यों ने शिक्षा मंत्री से वार्ता की। मंत्री ने दस्तावेज देखे और एक सप्ताह में फिर से वार्ता करने का आश्वासन दिया है। बता दें, शिक्षा मंत्री आवास के पास समक्ष न्याय मार्च में प्रमोद कुमार, मिथिलेश उपाध्याय, सीमांत घोषाल, मीना कुमारी, महेश मेहता मौजूद थे। ऑपरेशन कोल्हान में जुटे Hemant Soren. मुख्यमंत्री सह झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष Hemant Soren ने कोल्हान की चुनावी रणनीति को धार दे दी है। उन्होंने पार्टी के कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा है कि कार्यकर्ता ही संगठन के असली पूंजी हैं और कार्यकर्ता ही नेता बनाते हैं। उन्होंने शनिवार को कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवास में सरायकेला खरसावां जिला की विस्तारित बैठक की अध्यक्षता की है। बैठक में मुख्य रूप से सांगठनिक विषयों और आसन्न विधानसभा आम चुनाव के संदर्भ में चर्चा की गई। बैठक के दौरान कोल्हान प्रमंडल की चुनावी रणनीति पर विस्तार से चर्चा हुई है। मुख्यमंत्री ने कार्यकर्ताओं को जिम्मेदारी सौंपी। उन्होंने कहा है कि गठबंधन की सरकार शहर से लेकर गांव तक के गरीब, जरूरतमंद, आदिवासी, मूलवासी, पिछड़े, दलित, अल्पसंख्यक, महिला, छात्र, युवा, किसान, मजदूर, हर वर्ग के लिए कल्याणकारी योजनाओं को क्रियान्वयन कर रही है। कार्यकर्ता इन योजनाओं को गांव के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचाने में अपनी भूमिका निभाए, लोगों को जागरूक करे और सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम के दौरान इन योजनाओं का लोग लाभ उठा सके, इसके लिए उन्हें जागरूक करने के काम में और बढ़ चढ़कर जुटे। सरकार आपके द्वार अब 24 तक। राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तय तिथि का विस्तार किया गया है। अब यह कार्यक्रम 24 सितंबर तक चलेगा। पहले यह कार्यक्रम 15 सितंबर तक चलना था। इस संदर्भ में मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने आदेश जारी कर दिया है। सरकार की प्रधान सचिव वंदना दादेल ने सभी अपर मुख्य सचिव, सभी प्रधान सचिव, सचिव, प्रमंडलीय आयुक्त और उपायुक्त को पत्र लिखा है। इसमें कहा गया है कि कार्यक्रम की अपार सफलता एवं जिलों में पंचायतों की संख्या अधिक होने के कारण कार्यक्रम को विस्तार किया गया है।
आजसू आज सरकार से मांगेगी हिसाब, सुदेश महतो। युवा आजसू के द्वारा रविवार को धुरवा स्थित प्रभात तारा मैदान में नव निर्माण संकल्प सभा का आयोजन किया जा रहा है। आजसू पार्टी की ओर से इस आयोजन को सकारात्मक परिवर्तन के लिए यादगार बनाने की पूरी तैयारी की गई है। पार्टी अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने कहा है कि नव निर्माण संकल्प सभा में राज्य भर से हजारों बेरोजगार युवा अपने शैक्षणिक प्रमाण पत्रों की प्रतियां लेकर पहुंचेंगे और सरकार से उनके साथ की गई वादा खिलाफी का हिसाब मांगेंगे। उन्होंने कहा है कि युवाओं में आक्रोश है, इसका कारण भी है। युवाओं के पास डिग्री तो है लेकिन नौकरी नहीं। सरकार ने अपने चुनावी वादे में समाज के हर वर्ग के लिए कई लोक लुभावने वादे किए थे, लेकिन सरकार एक भी वादा पूरा नहीं कर पाई। जनता की भावनाओं को समझ नहीं सकी है। सरकार का जुड़ाव जनता से नहीं है। हमारा उद्देश्य जनता के हित के लिए काम करने वाले एक बेहतर नेतृत्व को स्थापित करने की है। सुदेश कुमार महतो ने बताया है कि युवा आजसू द्वारा 24 अगस्त से 7 सितंबर तक राज्य भर के बेरोजगार शिक्षित युवाओं का डेटा एकत्रित करने के लिए बायोडाटा संग्रह अभियान चलाया गया। इस दौरान प्रदेश भर से ऑनलाइन और ऑफलाइन माध्यम से प्राप्त हुए बायोडाटा को Jharkhand नवनिर्माण संकल्प सभा में सरकार के समक्ष रखा जाएगा। जैक बोर्ड आठवीं से बारहवीं की अर्धवार्षिक परीक्षा लेगा। Jharkhand के 80 उत्कृष्ट और 325 आदर्श विद्यालयों की अर्धवार्षिक परीक्षा होगी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल परीक्षा का आयोजन करेगा। इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू की जा रही है। तेरह सितंबर तक सभी स्कूलों का आवेदन करना होगा। बता दें, आठवीं से बारहवीं तक की परीक्षा जैक लेगा, जबकि पहली से सातवीं तक की परीक्षा का आयोजन Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशैक्षणिक परिषद करेगा। स्कूल स्तर पर परीक्षा का आयोजन होगा। जैक जिलों के माध्यम से प्रश्न पत्र स्कूलों को उपलब्ध कराएगा। इसके बाद स्कूलों में परीक्षा ली जाएगी। जैक ने जिला शिक्षा पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि तेरह सितंबर तक सभी स्कूलों से छात्र छात्राओं का आवेदन प्रपत्र भरवा ले। समय कम होने की वजह से इसमें किसी प्रकार समय में बढ़ोतरी नहीं की जाएगी। स्कूलों को समय पर आवेदन करने का स्पष्ट निर्देश दिया जाए। Jharkhand में कमजोर रहा मानसून। बंगाल की खाड़ी में एक निम्न दबाव का क्षेत्र बन रहा है। Jharkhand के कई हिस्सों में इसका असर दिख सकता है। राजधानी रांची में 9 एवं 10 सितंबर को इसका असर पड़ सकता है। इससे पहले रविवार को कोल्हान प्रमंडल में कई जगहों पर भारी बारिश का अनुमान है। बता दें, सोमवार और मंगलवार को उत्तर मध्य में कहीं-कहीं भारी बारिश होने का अनुमान मौसम विभाग ने जताया है। इसको लेकर मौसम केंद्र ने येलो अलर्ट भी जारी किया है। वहीं मंगलवार को कोल्हान तथा राजधानी और आसपास के कुछ जिलों में भारी बारिश का अनुमान है। इसके बाद निम्न दबाव का असर कम हो सकता है। इससे भारी बारिश से लोगों को राहत मिल सकती है। Jharkhand में मानसून कुछ कमजोर रहा है। किसी भी इलाके में पिछले 24 घंटे के दौरान भारी बारिश नहीं हुई है।
गुआ गोलीकांड के शहीदों को श्रद्धांजलि देंगे सीएम हेमंत। दुनिया के इतिहास में अपनी तरह के पहले गोलीकांड की बरसी 8 सितंबर को मनाई जाएगी। इस दिन गुआ गोलीकांड के शहीदों को कतारबद्ध होकर लोग श्रद्धांजलि देंगे। मुख्यमंत्री Hemant Soren पश्चिमी सिंहभूम के गुआ पहुंचेंगे, शहीदों को श्रद्धांजलि देंगे और एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। बता दें, गुआ गोलीकांड की चौवालीसवीं वर्षगांठ पर 8 सितंबर को स्मारक स्थल पर मुख्यमंत्री Hemant Soren, मंत्री, विधायक, विभिन्न दलों के नेता, ग्रामीण जनप्रतिनिधि मानकी मुंडा आदि श्रद्धांजलि देंगे। गुआ बाजार में स्थित शहीद स्मारक स्थल पर सुबह नौ बजे से श्रद्धांजलि देने की शुरुआत होगी। 10 सितंबर को संताल में कैंप लगाकर पुलिस सुनेंगे शिकायत। राज्य सरकार जिस तरीके से लोक कल्याणकारी योजनाओं को लेकर खुद जरूरतमंदों तक पहुंच रही है, उसी तर्ज पर अब Jharkhand पुलिस ने हर महीने किसी एक दिन संबंधित इलाके में पहुंचकर लोगों से उसकी शिकायतें सुनेंगे व उन शिकायतों पर त्वरित कार्रवाई करने की पहल शुरू की है। जो लोग पुलिस से संबंधित अपनी शिकायत करने पहुंचेंगे उन्हें पावती यानी एक्नॉलेजमेंट भी दिया जाएगा। इतना ही नहीं, उनकी शिकायत पर क्या कार्रवाई हुई यह भी अवगत कराया जाएगा। अगर आवेदन कार्रवाई योग्य नहीं है तो भी जानकारी संबंधित व्यक्ति को उपलब्ध कराई जाएगी। लोग अपनी शिकायत संबंधी जिला के एसपी ऑफिस में जारी किए गए जन शिकायत समाधान के व्हाट्सएप नंबर पर अथवा जारी किए गए ईमेल पर भी भेज सकते हैं। कार्यक्रम पूरे संताल परगना में पंद्रह स्थानों पर होगा, जहां वरीय पदाधिकारी भी मौजूद रहेंगे। वहां भी आवेदन देकर अपनी शिकायत लिखित रूप से भी की जा सकेगी। मुखिया के निधन पर उनके आश्रितों को पाँच लाख सहायता राशि। ग्रामीण विकास मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी ने आदिवासी बहुल क्षेत्र में जामताड़ा प्रखंड के फुलजोड़ी से हरचंडीह तक चार किलोमीटर लंबी सड़क निर्माण का शिलान्यास किया। यह सड़क लंबे समय से क्षेत्र के ग्रामीणों की प्रमुख मांग रही, जो अब साकार हो रही है। मंत्री ने कहा है कि यह परियोजना क्षेत्र के विकास को नई दिशा देगी, लोगों को बेहतर आवागमन की सुविधा प्रदान करेगी। वहीं उन्होंने मुखिया संघ के मांगों को भी कहा है कि हमारी सरकार ने पूरा करने का काम किया है। अब मुखिया के निधन के बाद उनके आश्रितों को पाँच लाख का सहायता राशि दी जाएगी। वहीं मैया सम्मान योजना के तहत भी इक्कीस की महिलाओं की आयु को घटाकर अठारह साल करने में सरकार ने सक्षम रहा है। सरजू राय पर एफआईआर दर्ज। झारखंड की राजनीति में दो दिग्गजों के बीच लगातार खींचतान की स्थिति नजर आ रही है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने पूर्व मंत्री सरजू राय के खिलाफ मामला दर्ज कराया है। दरअसल मंत्री बन्ना गुप्ता और पूर्व मंत्री सरजू राय के बीच पिछले कई दिनों से अनबन चल रही है। दोनों नेता आपस में एक दूसरे के खिलाफ आरोप लगाते रहे हैं। इसी तरह की खबरें हमेशा मीडिया में आती रही है। इसी बीच राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने पूर्व मंत्री और वर्तमान जमशेदपुर पूर्वी से निर्दलीय विधायक सरजू राय के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा दी है। मंत्री बन्ना गुप्ता ने सरजू राय पर रघुबर दास सरकार में मंत्री रहते हुए अपने पद का दुरुपयोग करने का आरोप लगाया है। उन्होंने आहार पत्रिका के मुद्रण, प्रकाशन एवं वितरण के आड़ में अवैध तरीके से कार्य किया है।
सीएम हेमंत को करम पूजा के लिए आमंत्रण। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren से शनिवार को रांची के कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में केंद्रीय सरना समिति के प्रतिनिधिमंडल मुलाकात की है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री को प्रतिनिधिमंडल ने 14 सितंबर को रांची के हरमू स्थित अखाड़ा में कर्मा पूजा महोत्सव में सम्मिलित होने के लिए आमंत्रण किया। रांची के हरमू स्थित अखाड़ा में कर्मा पूजा महोत्सव मनाया जा रहा है। बता दें, चौदह सितंबर को यहाँ भव्य कार्यक्रम किया जाएगा। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा पर नया अपडेट। Jharkhand लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा कंप्यूटर आधारित होने की जगह अब ओएमआर सीट पर होगी। साथ ही इसमें सम्मिलित होने के लिए आयु सीमा की कोई बाध्यता नहीं होगी। इसके लिए इसी वर्ष गठित जेट नियमावली में संशोधन किया गया है। राज्य मंत्रिपरिषद ने इस पर स्वीकृति प्रदान कर दी है। इसी के साथ Jharkhand में सत्रह वर्ष बाद इस परीक्षा का आयोजन का रास्ता साफ हो गया। अध्यक्ष की नियुक्ति के साथ ही आयोग द्वारा इस परीक्षा को लेकर विज्ञापन भी जारी होगा। बता दें, राज्य सरकार ने सत्रह वर्ष बाद राज्य के विश्वविद्यालयों, अंगीभूत एवं संबद्ध महाविद्यालयों में सहायक प्राध्यापक की नियुक्ति के लिए Jharkhand पात्रता परीक्षा के आयोजन को लेकर इक्कीस फरवरी 2024 को अधिसूचना जारी कर जेट परीक्षा नियमावली गठित की थी। धन्यवाद।